गर्षन सास्त्र के हमें आप सब का स्वागत है एक प्रशन आया था मैं अपनी तरफ से उसका उत्तर देता हूँ आज प्राते काल मैं विचार कर रहा था जैसे कि मैं आज कल इस विशे में सांखे सास्त्र का जो एक्रम चल रहा है इस में लग भग चार पांस घंटे एकांत में सांथी से पूरा मौन हो करके कुछ मैं करता रहता हूँ विचार तो मेरे मन में एक बात आई कि इस संसार में तीन प्रकार के लोग दिखाई देते हैं उनका नाम करने दिखिया जाए तो एक है प्रवृत्ती मारगी और दूसरा है निवृत्ती मारगी और एक है वैदिक वैदिक मारगी हम यह कहें वैदिक मारगी और चोथा एक और है जिसको हम मारग में नहीं गिनते भोग मारगी कह सकते हो उनको उनको भ्रष्ट मारगी कह सकते हो इस नाम से उनको आप पुकार सकते हैं तो प्रवर्ती मारगी ऐसे लोग होते हैं जैसे यज्जियाग करते हैं जैसे बहुत ही अपने जीवन को सास्त्रादी के अनुसार साध करके चल रहे हैं सकाम कर्म करते हैं अच्छे अच्छे काम करते हैं सकाम का मतलब होता है कामना के साथ कुछ अच्छे अच्छे काम करते हैं तो ये जो है इनको कहेंगे प्रवर्ती मारगी सकाम करने वालों को यज्यागादी पुन्य कर्म करने वालों को कही कोई अनचेतर चलाते हैं कही स्कूल कॉलेज में कमरा बनाते हैं कही अनाथाले चलाते हैं इस तरह के अलग-अलग काम करते हैं तो इनको हम कहेंगे प्रवर्ति मार्गी हैं ये किसी कामना को सामने रख करके कुछ अच्छे-च्छे काम करने वादे जियान मार्क पर नहीं चल रहे हैं वो जियान मार्क पर नहीं चल रहे हैं इधर उदर से कहीं से उनको कोई एक वाक्य मिलता है सुनने को और उस वाक्य के अनुसार किसी मापुर्ष से सुनते हैं या किसी सास्त्र से सुनते हैं कि शुब कर्म करने चाहिए हमारे को और उसके अनुसार अपने जीवन को सुब में चलाना चाहते हैं तो ऐसे लोगों को सकाम कर्म पर चलने वाले, सकाम कर्म के रास्ते पर चलने वाले कहे जाते हैं, इनको एक प्रेपथगामी, इनको प्रेपथगामी भी कहते हैं, प्रेपथपर चलने वाले. जैसे मुझे स्वर्ग प्राप्त करना है मुझे अच्छा जन्म पाना है इस तरह से अच्छे जन्म की इच्छा से प्रेडित हो करके कुछ अच्छे काम करते हैं उन लोगों को प्रवृति मार्गी या प्रेपथगामी कहा जाता है दूसरे जो लोग होते हैं वो निवृति मार्गी हैं, निवृति मार्गी को स्त्रे पत्धामी कह सकते हैं, जिनकी ये इच्छा है कि हमें जियान प्राप्त करना है, हमें जीमन मुक्ती की इस्थिती को प्राप्त करना है, ऐसे जिनके लक्ष में है, तो इन दोनों में अंतर ये है, प्रवृति मार्गी जो हैं, वो जियान पर केंद्रित नहीं होते, हमें स्वर्ग प्राप्त करना है, अपने जीवन में ऐसा जन्म पाना है, जिससे अधिक से अधिक हम सुखी रह सकें, उनके तारगेट में सुख होता है, कि हम ज्यादा से ज्यादा अपने जीवन में सुखी जीना चाहते हैं, यज्यादी करते हैं, तो यज्यादी के द्वारा हमें स्वर्ग मिलेगा, ऐसी उनके मन में इच्छा होती है, कहीं इसी तरह के धर्मकारियों में खर्च करते हैं, तरह तरह के जो धर्मकारियों में अपने कमाईवी संपत्ती का दान करते हैं, तो उसमें भी उनके मन में ये होता है, कि हम यह अच्छे काम करेंगे तो हमें आगे अच्छा मिलेगा मकर सक्रांती के दिन हमारे उधर हर्याणा में राजस्थान में एक परंपरा होती है कि मकर सक्रांती के दिन माताएं जो है रास्ता जहाडू लगाती है गाउ में जो है माताय ज़ाडू लगाती है मकर सक्रांती के दिन तो उनको ये बालेकाल से परंपरा में ये पढ़ाते हैं उनके माता पिता या परंपरा में ऐसे बताते हैं कि भी ज़ाडू लगाओगे रास्ता बहारोगे तो आपके लिए भी कोई रास्ता बहारेगा तो ये कामना उनके मन में डाली जाती है कि आगे चल करके हमारे भी रास्ते साफ मिले हमारे रास्ते गंदे ना मिले हमें रास्ते हमें साफ मिले इस तरह से कोई भी एक कामना लेकर के यदि हम इस तरह की एक होती है अच्छे जन्म की प्राप्त करने की कामना और एक है जन्म को उच्छेद करने की कामना कि मैं ऐसा जीवन जीना चाहता हूँ कि मेरे अंदर कोई वासना सेश ना बचे कोई इच्छा सेश ना बचे ऐसा प्रवर्ती के लिए प्रवर्ती होती है एक निवर्ती के लिए प्रवर्ती होती है जैसे एक विशयानुराग होता है एक इश्वरानुराग होता है तो जो इश्वरानुराग होता है वो निवर्ति के लिए अनुराग है वो प्रवर्ति के लिए अनुराग नहीं है पर विशयानुराग जो होता है विशय का जो अनुराग होता है विशय के लिए जो हम विश् होती है हमें निवृति यदि हम चाहते हैं अपने जीवन को मुक्ति चाहते हैं अपने जीवन को ऐसी स्थिती में जीना चाहते हैं जिससे कि हमारा जियान से परिपूर्ण जीवन हो तो ऐसे जो इच्छा करते हैं ऐसे जो लोग होते हैं उनको निवर्ती मारगी कहते हैं या स्त्रेप अथगामी कहते हैं ये लोग अपने कर्म के उपर केंद्रित नहीं होते हैं कि मुझे अच्छे अच्छे शुब कर्म करने हैं और मुझे शुब कर्म के द्वारा मुझे कुछ विशेस उन्मती प्राप्त करनी है जीवन की अपनी दूसरों के लिए मैं कुछ ऐसा करूँगा हम दूसरों को सुख देना चाहते हैं लेकिन इस भाव के साथ कि सुख देंगे तो हमारे लिए भी सुख मिलेगा और हमारे को स्वर्ग मिलेगा सुख विशेस मिलेगा स्वर्ग का मतलब यह होता है कि जहां कोई दुख न हो उसको स्वर्ग कहते हैं स्वर्ग की परिभासा की जाती है, स्वर्ग के लिए एक स्लोग बोला जाता है, यन दुखेन संभिन्नम, यन नचग्रस्तम अनंतरम, जो दुख से जिसमें दुख की मिलावट नहीं होती है, यन दुखेन संभिन्नम, जो दुख से मिला हुआ नहीं होता है, संभिन्न सब्द कारद होता है मिला हुआ जो दुख से मिला हुआ नहीं होता है नचा ग्रस्तम अनंतरम लेकिन बाद में भी दुख नहीं होता है कुछ चीज़े ऐसी होती है कि बाद में दुख में बदल जाती है नचक ग्रस्तम अनंतरम अभिलासोप नीतम चै और हमारी अभिलास हमारी इच्छा से जो इच्छा की पूर्ती से जुड़ा हुआ होता है कि हमने कोई काम ना की और उसकी पूर्ती हो गई तद सुखम स्वैस स्वर्ग पदास पदम ऐसे सुख को स्वर्ग नाम से कहा जाता है तो जो जो लोग इस भाव के साथ सुख कर्म करते हैं कि हमारे को सुख विशेश मिले जियान के उपर उनका concentration नहीं होता तो उनको प्रहुरती मारगी कहा जाता है यजी हैं जो कर्मकांडादी जो सांख कारिका में आप पढ़ रहे हैं और दूसरी कारिका में बात दृष्ट वद आनुस्त्रवी का आनुस्त्रवी का सब्द से जो कहा गया है दृष्ट वद आनुस्त्रवी का सही अविशुद्धी क्षय अतिशय युक्ताह ऐसा महापर कहा कि जैसे दृष्ट उपायों के द्वारा दुख की अत्यंत निब्रती नहीं होती है ऐसे ही इसी तरह से इसी प्रकार से जो ये यज्जीय कर्मकांडादी हैं बड़े बड़े वेद में जिन अनुस्ठानों का विधान किया गया है वो भी इसी स्रीनी में आते हैं उनसे भी हमारे को अत्यंत दुख की निब्रती जो दुख का अत्यंत विघात है तीन प्रकार के दुखों की जो समाप्ती है वो नहीं हो पाएगी तो ये प्रवर्ती मारगी पहले लोग होते है निब्रती मारगी दूसरे प्रकार के लोग होते है जो जियान पर कॉंसेंट्रेशन किये हुए है पहले कर्म के उपर हैं दूसरे जियान के उपर कॉंसेंट्रेट हैं और ऐसे लोगों को स्त्रे पत्गामी कहते हैं दो प्रकार के रास्ते हैं कहा जाता है एक रास्ते का नाम है स्त्रे और दूसरे का नाम है प्रे तीसरा एक रास्ता है इसमें भी ये जो प्रवर्ती मार्गी और निवर्ती मार्गी मैंने जो नाम दिया इसमें एक बहुती अती में जा करके निवर्ती मार्ग का अनुशर्ण करते है और ये एक तीसरा मैंने नाम दिया वैदिक मार्गी वैदिक मार्गी लोग वो होते हैं जो ज्यान भी प्राप्त करते हैं और समाज का और सब चीजों का संतुलन बनाने की कोशिस करते हैं किसी भी चीज को जीवन के किसी पहलू को छोड़ते नहीं है ऐसी जो ऐसे विचार करके जो चल रहे हैं अपने जीवन को आगे ले चल रहे हैं आगे बढ़ा रहे हैं तो उनको हम वैदिक मारगी कहेंगे शुद्वैदिक मारगी उनको कहेंगे जो अभ्यूदय और निस्त्रेयस दोनु चीजों को अपने सामने रख रहे हैं ये निवर्ति मारगी मैंने उनके लिए कहा जो केवल मात्र जियान को सामने रख करके अपने जीवन को चला रहे हैं और वो भी सेवा तो करते हैं ऐसा नहीं कि कोई उनके पास आता है तो उपेक्षा करें जैसे बाबा जी तमिलनाट बाबा जी के पैरों में चूहा आ गया और एक चूहे को बचाने के लिए अपना जीवन को बलिदान करने के लिए तयार हो गया चूहे की रक्षा करने के लिए अपने जीवन को दाव पर लगा दिया तो ऐसा नहीं है कि वो सेवा नहीं करते पर सेवा के कई धंग होते हैं जैसे कि सेवा का एक तरीका होता है कि कुवा बन जाएं और प्यासे लोग आएं और उसमें पानी पीएं सेवा का एक रूप होता है बादल बन जाएं कि जाजा करके बरसें ये भी एक सेवा का रूप होता है कि जाजा करके दूसरे के खेतों में बरसें तो ये सेवा के कई रूप होते हैं तो ये जो निवृति मारगी हैं जो कि ज्यान प्राप्ती के लिए कॉंसेंट्रेट हो र करते हैं समस्टी की उनके हिर्दगिर्ज जो लोग होते हैं उनकी उपेक्षा नहीं करते हैं उनके प्रती सारी समस्टी के प्रती क्रतज्यता और प्रेम से भरे होते हैं और उनकी शरण में कोई आ गया तो उसकी रक्षा करते हैं और उनसे कोई प्रस्न पूछता है तो उसको को बताते हैं उत्तर देते हैं सारी काम करते हैं लेकिन वोने उन्होंने करत्रितु भाव को खतम कर दिया है और प्रवर्ति मार्ग में करत्रितु बना रहता है मैं करने वाला हूं और मुझे अच्छा करना है इसमें करत्रितु बना रहता है निवर्ति मार्गी जब हो जाते हैं तो वहां करत्रितु भाव समाप्त हो जाता है और वो अपना काम करते चले जाते हैं जैसी परिस्थितियां उसके अंसार वो करते चले जाते हैं तो ये निवर्ति मार्गी है शुद्वैदिक मार्गी इसक कि प्रवर्ति में निवर्ति और निवर्ति में प्रवर्ति, इसको हम सुद्ध वैदिक मार्गी कह सकते हैं, कि कर्म करते हुए और निवर्ति में और निवर्ति में होते हुए प्रवर्ति में, जैसे कि सिमत भगवत गीता में कहा है कि कर्मनी अकर्मयापसेद, अकर्मनी चे क कर्म में जो अकर्म को देखता है और अकर्म में कर्म को देखता है सब उद्धिमान मनेश मनुश्येशु से क्रिच्न कर्म क्रिच्न रहा ऐसे व्यक्ति को संपूर्ण कर्म करने वाला मैं मानता हूं गीता में एक बड़ा दर्शन प्रस्तूत किया कर्म में कर्म करते रहें पर अकर्म होता जाए कर्म की कोई रेखा हमारे उपर और अकर्म की स्थिती रहें अकर्म की स्थिती में जियें पर निरंतर कर्म करते रहें तो प्रवर्ति में निवर्ति और निवर्ति में प्रवर्ति ये एक एक और मैंने मेरे मन में जो आया वो ये और मार गये इसको भी हम स्रेश पत्वाला ही कहेंगे यदि ये सावधान रहते हैं सावधान रहते हैं और अपने अंदर कर्म करते हुए सावधान रहते हैं और बराबर निवर्ती में भी यदि प्रवर्ती और प्रवर्ती में ये निवर्ती बनाए रख पाते हैं तो इनको भी हम स्रेय पथगामी कहेंगे स्रेय पत्गामी पर जैसे ही हम कर्म के साथ जुड़ते हैं बहुत संभावनाएं होती हैं कि कर्म के साथ जुड़ने से कर्म की जो कर्म के जो दोश हैं वो हमारे साथ लिपट जाते हैं और वो जो संसकार और वासनाएं और ये सारी चीजें लेपड जाती हैं तो यदि वो संसकार हमारे अंदर आ जाते हैं कर्म करते हुए और हम उन संसकारों से प्रेवित होकर फिर आगे कर्म करते हैं और हमारे अंदर यदि करते हैं तो अभवान बचा रहता है तो उस समय हम उसको प्रवृति मार्गी इस रेनी में रखेंगे यह अच्छे करन करने वाले होते हैं उनके जीवन का भी विकास होता है उनके जीवन में भी जब बहुत परुपकार होता जाता है बहुत पुन्य संचे होता जाता है तो धीरे धीरे जियान का विकास होता रहता है अन्तत है, तारगेट तो यही होता है कि हम सुद्ध वैदिक मारगी बने या निवृति मारगी बने तारगेट तो हमारे जीवन का यही है प्रवृति मारगी भी अभी नहीं धीरे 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 विकास क्रम में जैसे ही उनके अंदर ये जिज्यां सा जागरित होती है कि मुझे अपने जीवन में मुझे अपने जीवन में और आगे बढ़ना है जहां तक हम पहुँच जाते हैं वहां से आगे फिर हमारे मन में एक जिज्यां सा पैदा होती है हमा तक पहुँच गया वहां जाकर के रुकता नहीं है वो और आगे-ागे बढ़ता ही रहता है तो यह तीन मार्ग है और एक चोथा मार्ग जो है वो भ्रष्ट मार्गी भोतिक वादी ब्रष्ट मार्गी कहें या भोतिक वादी कहें अच्छे और बुरे साधनों का कोई ध्यान नहीं रखते हैं और हमें ज्यादा से ज्यादा सुख सुविधाएं चारें साधन सुविधा संग्रय इन लोगों का तार्गेट होता है इन लोगों का लक्ष होता है कि मुझे सुविधा संग्रे करना अधिक से अधिक अपने लिए अपने बच्चों के लिए अपने परिवार के लिए सुविधा संग्रे इनके ध्यान में होता है बस और उसी से सुखी होना चाहते हैं उसी में अपने जीवन की धन्यता देखते हैं तो ये भोतिक वादी कहें ये एक रास्ता है मरते हैं जीते हैं मरते हैं जीते हैं यही कुछ होता है इसमें इसके लिए उपनिशत की भासा में कहा है जायस्वम्रियस्व जायस्वम्रियस्व मरो जीओ मरो जीओ ऐसे चलते रहते हैं मक्खी मच्छर की तरह मच्छर मक्खी जो होता है उसकी तरह से इनका जीवन का क्रम हो जाता है तो ये इसके साथ एक चीज मैं आपके सामने रख रहा हूँ कि इस संसार में इस हमारे इस सामने जो ये जगत फैला हुआ है इसमें हमारी जो दृष्टी है हम जो साधक लोग है वो नाम और रूप को देखते हैं नाम रूप को देखने का मतलब है आप संख सास्तर पढ़ रहे हैं नाम रूप को देखने का मतलब है तेईस तत्तों को देखना तेईस तत्तों का जो मूल है वो प्रकृती है और प्रकृति के स्वभाव का यदि अध्यन किया जाए कि प्रकृति का जो मूल स्वभाव है वो क्या है ये जो तीन गुण है प्रकृति के ये क्या हमारे लिए उपलब्द कराते हैं प्रकृति के गुणों को सुख दुख और मोह रूप कहा गया है तो जब हम देखते हैं चीजों को जब हम देखते हैं आखें खोलते हैं और चारों तरफ फेले वे विशाल जगत को देखते हैं तो हमारे को हमारी पहुंच कहां तक है यह हमें देखना होता है यदि हमें यह नाम रूप आत्म के जगत दिखाई देता है यह प्रकृति दिखाई देता है मानि 23 तत्व दिखाई देते हैं तो 23 तत्व दिखाई देते हैं तो इसका मतलब यह है कि हम सुख दुख और मोह के घेरे में हैं हम कभी सुखी होंगे, कभी दुखी होंगे, कई भी मोह में होंगे यदि हम इस से परे, इस 23 तत्शों से परे एक जो चेतन तत्व है वहां तक हमारी दृष्टी पहुँँ गई, वहां तक हम देख पा सकते हैं या अपने आपको उस चेतन तत्तों में स्थिर कर सकते हैं, यदि ऐसा हम कर सकते हैं, तो फिर ऐसे लोगों के लिए दुख मुक्ती की बात कही गई है, हम जब देखते हैं इस जगत को, तो हमें appearance दिखाई देती है, यह जो बाहरी external जो रूप है वो दिखाई देता है, लेकिन the thing in itself, जो चीज इसके अंदर है, वो हमें दिखाई नहीं देती है, जिस अधिष्ठान पर ये टिका हुआ है, जिस चेतन तत्तु के कारण से ये अभिव्यक्ति पा रहा है, हमें वो नहीं दिखाई देता है, हमें तो ये नाम रूप दिखाई देता है, और जब नाम रूप के साथ जुडेंगे, तो उसमें राग और द्वेश, हमारी जितन अप्रिती होगी, यही चलता रहेगा, राग और द्वेश, राग और द्वेश, यही चलेगा, जब हम इस दुनिया को देखेंगे, और इस दुनिया को देखते समय, हमारे को इसके पीछे, इसके अधिष्ठान में, इसके आधार में जो चेतन तत्व है, वहाँ तक हमारी दृष्टी नहीं पहुंचती है तो यह तो सुख दुख और मोहत्मक है ये जगत ये जो प्रकृती के गुण है ये त्रिगुण जो है सुख स्वरूप दुख स्वरूप और मोह स्वरूप है देखने वाली की दृष्टी में देखने वाली की जो दृष्टी है वो अंदर से नहीं आ रही मानि चेतन तत्त के साथ जुड़कर के ये दृष्टी नहीं बाहर प्रकट हो रही है तो वो सुखी दुखी या मूड बन करके देखेगा चीजों को और बाहर की चीजें भी सु सापित कर लेता है तो निष्ठित रूप से वो एक अठकल जिसको कहते हैं एक ऐसी एक ऐसी युक्ति खोज लेता है कि वो सुख दुख मोह से पार हो जाता है तो यह सांकिसास्त्र इस तरह से हम को समझा रहा है कि हम जो है कैसे हम अपने जीवन को कूल दुख मुक्ति की स्थिती में ले जा सकते हैं जैसे कोई भी एक व्यक्तित्त जब हम देखेंगे तो उसके दो हिस्से हमारे सामने आएंगे उसका एक पार्ट प्रकृति है जिसको हम मन बुद्धी चित एंकार इंद्रियां तनमात्र ये शरीर बोड़ी और इस बोड़ी के साथ जो अंदर मन बुद्धी है जिस बुद्धी से हम युक्तियां लगाते हैं काम करते हैं ये सब करते हैं तो एक हिस्सा तो तेईस तत् हमारा पूरा ये व्यक्तित्व सांकिसास्त्र हमको क्या सिखाता है यही सिखाता है सांकिसास्त्र यही कह रहा है कि एक तरफ तेईस तत्व हैं दूसरे तरफ चेतन तत्व है तो कभी कभी हम पूरे के पूरे 23 तक्तु में केंद्रित हो जाते हैं कभी कभी हम पूरे के पूरे उस एक तक्तु में चले जाते हैं कोई देखने वाला व्यक्ति जो है वो 23 को छोड़ करके एक की तरफ जुख जाता है कोई कोई देखने वाला उस एक को छोड़ करके 23 की तरफ जुख जाता है तो इसलिए ये दिक्कत होती है यह वहार में हम सब ऐसा करते हैं जब हम जिस अंस की हमारे अंदर प्रधानता होती है जैसे हमारी जो साधना है या हमारा जो दर्शन है हमारा जो वीजन है वो तेष्ट में ही गूम रहा है तेष्ट में हमारा वीजन चक्कर काट रहा है तो हमारे को देखने वाले को तेष्ट तब दिखाई देते हैं हमारी स्थिती तेष्ट तक है माने तेष्ट भी क्या कहें बुद्धी तक भी कौन पहुंच पाता है अहंकार, मन, इंद्रियां यही तक बुद्धी भी जो है वो भी silent रहती है 22 ही कहना चाहिए 22 तक ही हमारा जो है देखने वाले का भी और जिसको हम देखते हैं उन सब का भी हमारे को यही चीजें दिखाई देती हैं इधर भी हम 22 है और जिसको देख रहे हैं वो भी 22 है तो उस तरह से हम उसको प्रमुक्ता दे करके हम ऐसा व्यभार करते हैं कि ये दुश्ट है ये राक्षस है ये अधम है ये पतित है ये जो भी कुछ हम सब्द बोलते हैं उस 22 के आध हर पर रहिंगे निर्धारण करते हैं उधर वो जो कुछ लोग ऐसे बहूंदेते हैं जैसे अप आपने भक्ति भाव में या प्रवामें ऊरुण द्रिश्टी तो नहीं यह और है प्रवामें जैसे वो लोग वो जैसे बाईस यह दिख रहा है उनको और वो जो चेतन तथ्व है उसको विल्कुल एक तरफ कर दिया तो ऐसे वो लोग उस एक तक्त्व की तरफ केंद्रित हो गए और उसका जो बाहिय रूप है जिसको हम मन, बुद्धी, चित, हंकार और इंद्रियां और उसके जो एक्टिविटीज मन, बुद्धी के द्वारा ही हम एक्टिविटीज करते हैं तो उसको उसने एक तरफ कर दिया और उधर केंद्रित हो करके वो ऐसा व्यभार करता है, तो एक अर्थ में हम कहें, वैदिक द्रिष्टी से यदि देखें, वैदिक द्रिष्टी से ये देखें, तो इन दोनों का संतुलन करना पड़ेगा, पर हम जब एक विशेष प्रवाह हमें जब हम बोलते हैं, तो हम इस तरह से व्यभार करते हैं, या कोई व्यक्ति यदि पतित है, कोई व्यक्ति समाज के लिए, देश के लिए, मानवता के लिए कोई खतरनाक व्यक्ति है, तो हम उसको दुष्ट की संजा देते हैं, राक्षस की संजा देते हैं, लुटेरे क की संजा देते हैं कोई एक व्यक्ति इसको अंदेखा करके और उसी एक चेतन तत्यु की तरफ अपनी द्रिष्टी डालता है तो वो इसको तिरोहित करके एक कहता है कि सब में भगवान है सर्वं खलू इदम ब्रह्म सब कुछ ब्रह्म मैं दिखाई दे रहा है तो हमें यदि हम ये चाहते हैं कि संतुलिक द्रिष्टी से हम देखें और इसमें किसी को आपत्ती भी ना हो तो फिर ये कहना पड़ेगा कि भई अंततय उसमें भी भगवान है और मनुष्य जो है एक चोर से चोर और डाकू से डाकू जो व्यक्ति है एक कहवत भी अंग्रेजी में पूरे शब्द मुझे याद नहीं आ रहे कि प्रतेक जो ये जो राक्षस और प्रतेक जो खतरनाक जो व्यक्ति है उसके अंदर एक सेंट का निवास है और प्रतेक जो राक्षस और अब सेंट बन गया है भूतकाल में वो सेंट भूतकाल में वो राक्षस था पर अब उसने सेंट की स्थिती प्राप्त कर ली मैंने एक साधुता की स्थिती प्राप्त कर ली और आज जो राक्षस है वो उसके लिए भविश्य एक सेंट एक साधुत्तु का उसके लिए वो भी मैंने किसी महानपुरुष से सुना था कि जाने और अंजाने में भगवान की तरफ जा रहे हैं हम जाने और अंजाने में सभी लोग भगवान की तरफ जा रहे हैं मानि ऐसे लोग जो समाज के लिए बहुत घातक हैं जिनको हम ताना साह जैसे हिटलर जैसे लोग जो लाखों-लाखों लोगों को कतले आम कर दिया और अपने एंकार की त्रिप्ति में जो इस तरह से मानुता की तरफ जो एक शन के लिए भी जिनके अंदर रहम और दया करुणा नहीं ऐसे लोग भी कभी ने कभी अनंत काल की इस त्रिंखला में कभी ने कभी वो भी जियानी बनने की संभावना है उनमें भी तो मनुष्य की स्थिती में आकर हम मनुष्य की स्थिती में पहुँचने के बाद और यदि हम जो है मनुष्य की स्थिती में जाने के बाद हम यदि ये सोचते हैं कि ये लोग यदि ये लोग जो है ये ज्यानी नहीं बन सकते ये हमारे ज्यान की हमारी जो वीजन की कमी कही जाएगी मनुष्य कोई भी ज्यानी बन सकता है वो कभी कोई ऐसा एक खशन आता है कि हमारा पूरा भूतकाल धस्त हो जाता है और हमारा चेंज हो जाता है, रास्ता चेंज हो जाता है सब को अपना-पना जीवन का आनुभो होगा तो इस तरह से हम मनुष्य जो हैं वो जब इस दुनिया को देखें तो सांख्य में ये समझाता है कि चेतन को भी देखें मन बुद्धी चित एहंकार और इनके द्वरा की जाने वाली क्रियाओं को भी देखें और इस तरह से जहां इसके मन बुद्धी चित एहंकार में सुधार की जहां भी गुझायस है अपने अंदर या दूसरे के अंदर उसके लिए हम प्रयत्न करते रहें और इस प्रयत्न में निश्चित रूप से हमारा या दूसरे का जरूर कल्यान होगा तो ये कुछ बात मैंने आपके सामने रखी इस पर विचार करेंगे आप लोग और ज़्यादा विचार करेंगे आगे प्रशन पूछा जा रहा है में कभी नहीं हुई थी इसका कारण क्या है ऐसे कहते हैं ये बात कही जाती है कि जैसे कोई कमरा बहुत ही ज्यादा गंदा हो वर्शों से तो उसमें जैसे जाडू लगाने लगते हैं तो बड़ी धूल खड़ी होती है तो इसी तरह से हमारे जीवन में भी जब बहुत ही जाड जंखाड खड़े हो जाते हैं और उसकी सफाई करने लगते हैं तो ऐसा ही होता है हमारे को बहुत कष्ट होता है परिशानी होती है और सफाई करेंगे तो जैसे सरदी के दिनों में हमने देखा है चोटे चोटे बालकों के पैर के उपर बहुत जोर से मल जम जाता है तो माताएं उसको ले करके और रगड़ने लगती हैं और बच्चे चिलाने लगते हैं और छुटा छुटा करके भागते हैं चिलाते हैं तो ऐसे ही हम जब अपने जमेवे मल को खाड़ने लगते हैं तो कश्ट तो हो गई स्वाभाविक है जो यज्जा दे दाना दे न देकर केवल इमानदारी पूरुक व्यापार करते हैं और ग्रिहस्त में परिवार का भरण पोशन करते हैं उनको किस श्रेणी में रखा जैसे यहाँ पर मैंने ये केटेगरी बनाई तो प्रवत्ती मार्ग में भी बहुत सारे स्तर हो सकते हैं जो इमानदारी से अपना ग्यापार करते हैं और उनका जीवन में जितना त्याग है उतना वह महिमा साली है जो जितना ज्यादा करते हैं, उनको ज्यादा फल मिलता है जो इमानदार इसे जीवन जी रहे हैं और इपने परिवार का पालन पौशन कर रहे हैं उतने अंस में भो धन्यवाद के पात रहे हैं क्योंकि वो भी एक अंस में आंसिक रूप से थोड़ा हिस्सा लेकर के दूसरों की सेवा कर रहे हैं यदिवी उपर से यज्यादी दानादी नहीं कर रहे हैं लेकिन आंसिक रूप से वो सेवा कर रहे हैं इसलिए वो भी प्रवर्ती मारगी हैं, वो भ्रष्ट मारगी या भोतिक वादी नहीं है, कम से कम ये कहा जाएगा, और वो दीरे दीरे उनमें जैसे जैसे उदारता बढ़ेगी, ज्यान बढ़ने के साथ उदारता भी बढ़ती जाती है, वो स्वाभावी कहें, जैसे हमारा ज्यान विक्सित होता है, और ज्यान सुब कर्मों से भी बढ़ता है, पर वो धीमी धीमी गती से बढ़ता है, हमारी जो अभिपसा के द्वारा जो ज्यान बढ़ता है, वो तीवर गती से बढ़ता है, और शुब कर्मों के माध्यम से ज्यान बढ़ता है, वो धीमा धीमा ध समीन खिएंघ से बढ़ कहल Make लोगता है जब क्वेडिन संतले प्रेम करने के लिए जानी बनकर जीना चाहता हूं और मैं सारे बंदनों क काटना चाहता हूं मैं अपने बंदनों को नहीं अपने उपर लाद करके जीना चाहता है, ऐसा जब हम इच्छा करते हैं, तो उस जियान की गती तेज होती है, और जब हम सुभ कर्मों के माध्यम से आगे बढ़ते हैं, तो जियान तो उस रास्ते से भी आता है, धीरे धीरे आता है, उदारता आती है, दूसरों का हम ख्याल दूसरों के प्रति सानुभूती रखते हैं, करूना रखते हैं, लेकिन दूसरों के सानुभूती के साथ अपने जीवन को भी सुखी करना चाहते हैं, जैसे एक आदमी एक लाख रुपे कमाता है, और उस एक लाख रुपे में जाकर के अपने बच्चों का, अपने पर पत्र लिखी छश्य पूति है तुरोऑ को क्यों फमिट जagon करने में चानौ ड़्य會 n YOUX करता definitive परिवंठ सा प्रदान सब्सक्राइभर कुछ बहुंद है सब्सक्राइब कर दो ईए उस धो कि अब तक मैं चौर के रूप में जीता रहा और 16 आने में से दो आना दान करके चोदे आने मैं अपने उपर खर्च करता रहा और इसा Mexican कर दिया लेकिन वे इस समझ में आ गया है कि मैंD वो परस्तरा और आ उत्य क्या क्योंना दोने आना में एस ना कर्थ हो दोते है Это पिष्ठे उसका मतलब यही होता है कि हम अपने हाथों को देखें और अपने पीठ को देखें कर पिष्ठ और करतल यह जो हमारे हाथ की कि जब हम दूसरों को देते हैं तो हमारे हाथ ऐसे रहते हैं और जब जब दूसरों से लेते हैं तो हमारे हाथ ऐसे रहते हैं सामने और तो हम देते हैं तो ऐसे हो जाते हैं तो हमें अपना आदान प्रदान कितना हम दूसरों को लिए देते हैं और कितना हम लेते हैं ये रोजाना दो बार चेक करने के लिए कहा गया है तो ये इतनी ही बात सी इस सारे इंटरपरेशन के बीच में इतनी ही बात कहनी है कि हम जितना देते हैं उससे ज्यादा यदि हम ले रहे हैं कितना ज्यादा ले रहे हैं हम स्रिष्टी से ऐसा देखेंगे जितना हम देते हैं उससे ज्यादा यदि ले रहे हैं तो ये ठीक इसाब नहीं चल रहा है जितना हम लेते हैं उससे ज्यादा यदि दे रहे हैं तो हमारे जीवन की जो है वो नीचे जाएगा और यह उदारता हमारे जीवन में आई तो निरंतर हमारे सुब कर्म इखटे होते जाएंगे हमारे लिए एक उपयुक्त वातावन बनेगा और हम जियान की दिशा में भी आगे बढ़ते जाएंगे हम क्या है क्यों है दुनिया क्या है क्यों है क्या है हमारा लक्षे यहां पर पूछा है हम क्या है हम शरीर सांख में यही तो पढ़ रहे हो हम क्या है हम है आत्मा हम है मन बुद्धी चित अहंकार शरीर कनमात्र स्थूल बूत स्थूल शरीर शुक्ष्म शरीर इन सब का समुद हम क्या है ये पूछा शास्त्री द्रिष्ठी से भी और अपने हम जो कुछ अनूभव करते हैं उसके साब से हम यह होगा हमारे अंदर एक चैतन्य है हमारे अंदर मन बुद्धी चित्त एंकार है इंद्रियां है तनमात्र है सुक्षम सरीरे, स्थूल सरीरे ये सब हमारा स्वरूप है हम क्यों है? इसलिए है कि हमने चाहा है इस रूप में आना इस धर्ती पर हमने इस रूप में इस कॉम्बिनेशन में आना चाहा है इसलिए हम है किसी ने जबरदस्ती हमको धकेल नहीं दिया है हमने चाहा है इसकी इच्छा की है अनंत काल से हमने इच्छा की है बार बार आने की और इस दुनिया को अच्छा समझा है इस दुनिया को बहुत ही सुन्दर समझा है इसलिए हम यहाँ है और दुनिया क्या है दुनिया यही है जो हमें दिखाई देती है शब्दिस पर सरूप क्यों है ये दुनिया दुनिया ये नित्य है और स्वभावते ऐसी ही है और इसमें जो स्वभावते जो चीजें हैं उनमें हमें प्रश्ण नहीं करना पड़ता है जैसे अगनी गर्म क्यूं है और पानी ठंडा क्यूं है ऐसा हम प्रश्ण नहीं किया करते हैं और क्या हो हमार हमारा लक्ष यही है कि हम भगवान के साथ एक हो जाएं हम भगवान की सेवा करें हम अंतरवासी जो हमारे अंदर बैठा हुआ है उसको उसकी सेवा में अपने जीवन की आहुती लगाते हुए अपने अंदर पूरुनता का अनुभव करें अपने अंदर उसे शांती का अनु जिस शांती में हमारा पिता हमारे अंदर वाश करता है उसी शांती में हमारा जो बाहिय व्यक्तित्व है हमारा मन बुद्धी चित अहंकार है हमारी इंद्रियां है ये हमारा बाहिय व्यक्तित्व भी उसी शांती में जिये मानि एक अर्थ में हम पूर्णता को प्राप्त करें ये हमारा लक्ष है गीता में ज्यान, कर्म, भक्ती में से किस मार्क को स्रिष्ट कहा गया है तीनों पहले छे जो अध्याय हैं वो कर्म प्रधान हैं दूसरे छे अध्याय भक्ती प्रधान है और तीसरे जो छे अध्याय हैं उनमें ज्यान की प्रधानता है तो ये कहना चाहिए कि गीता में मुख्य रूप से तीनों को ही समन्वित रूप से यदि हम देखें पूरा निर्णय करके तो तीनों चीजों को महत्त दिया है स्वामी दयान ने भी अपने सत्यार प्रकास में नवे समुलास में लेखा है कि सुद्ध ज्यान, सुद्ध कर्म, सुद्ध उपासना और सुद्ध ज्यान से मुक्ति, अशुद्ध कर्म, अशुद्ध उपासना और अशुद्ध ज्यान से बंदन होता है और मनुष्य कभी भी कोई भी एक शन के लिए कर्म उपासना ज्यान से व्यूक्त नहीं रह सकता एक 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 व्यक्ति को यदि हम देखें तो हमें पता लगेगा हम कर्म की स्थिती में भी हैं उपासना की स्थिती में भी हैं जियान की स्थिति में भी हैं कर्म मनि या तो हम शुद्ध कर्म करते हैं या तो हम शुद्ध उपासना करते हैं या शुद्ध उपासना करते हैं या शुद्ध जियान की स्थिति में एक स्थिति में रहते हैं हम शुद्ध कर्म का मतलब है कि हमारे कर्म जो है वो कितने सास्त्र अनुमोदित हैं हमारी अंतरात्मा से अनुमोदित हैं या वेदादी सास्त्रों से अनुमोदित हैं ये शुद्ध कर्म की पहचान है मानी हमारे कर्में जितनी अपेक्षाएं हैं वो अशुद्धी है और हमारे कर्में जितना निरपेक्षता है जितना निश्कामता है वो शुद्धी है इसी तरह से हम जिस मन से जिसको ध्यान कर रहे हैं वो हमारी उपासना होती है हम या तो भगवान की उपासना करते हैं या सब्दिस्पर रूपरस गंद, पावर की उपासना करते हैं मनी की उपासना करते हैं इनी चीजों की उपासना करते हैं अपोजिट सेक्स या धन या सत्ता, पावर, सम्मान इनकी उपासना करते हैं, या फिर हम अपने अंदर जो ज्यान में सत्ता है, उसकी उपासना करते हैं, तो हम जो है, यह उपासना की बात है, इसी तरह से, हम जो है, ज्यान की स्थिती में भी रहते हैं, शुद्ध ज्यान की स्थिती में, अशुद्ध ज्यान की स्थिती में, ज जब हम अपने चेतन तत्व को अलग और जड़ तत्व को मानि बुद्धी मान इंद्रियों को हम अलग देख पाते हैं अनवह के स्तर पर ये तो शब्द प्रमान से आप बार बार सुनते हैं और आपका मन हो सकता है कि वैसा एक धारणा बना ले कि आत्मा अलग है मन अलग है बुद्धी अलग है ये दिखाई देती है तो ये जयान की स्थिति है और ये इसका कोई आभासी नहीं होता और मिक्षब दिखाई देते हैं तो ये जयान की स्थिति है तो तीनों गीता में तीनों मार्गों को अपने अपने धंग से स्थान स्थान पर प्रस्तुत किया गया है गुरुबार प्रणाम सर्वे भवन्तु सुखिन और यह प्रार्थना कहां से लिया गया है और कब से शुरू हुई है क्या कभी ऐसी दुनिया पूरोकाल में थी या आगे कभी ऐसी बनेगी क्या किसी भी कि संसार में जो है कोई भी जिसके दिल में सत्व का उद्रेक होता है जिसके अंदर सत्वगुण का वृध्धी सत्वगुण की वृध्धी होती है ऐसा कोई भी मनुष्य मानव कोई भी मनुष्य क्योंकि मानव की जो स्थिती है वो ऐसी ही है हर मानव की स्थिती जो भी थोड़ा अपनी गहराई में जाकर के देखेगा तो वो ऐसा ही सोचने लगता है कि सब सुखी रहें कोई एक व्यक्ति जिसने किसी अच्छी चीज गो पाया वो कभी भी दूसरों के प्रती लापरवा नहीं हो सकता है तो इसका इस सर्वे बहनतु सुखना ये जो प्रार्थना है ये समझलो हमारी अंतरतम की मांग है उच्छा है कि कहां से ली गई है कब से शुरू हुई ये मानव जब से जियान की आखें जिस मानव ने खोली तब से ऐसी प्रार्थनाई चल रही हैं और ये कहां से ली गई ये हमारे किसी सास्त्रव से इस्थी की ही सब्द में ना मिलें लेकिन ये इसी भाव के जो शब्द हैं वो स्रिष्टी के आदिसे जब से मनुष्ट ने अपनी जियान की आँखे खोली हैं तब से ये प्रार्थनाई चली आ रही हैं क्या कभी ऐसी दुनिया पहले थी पूरुकाल में क्या कभी ऐसा था या आगे कभी ऐसा बनेगा ये जो प्रार्थनाई होती हैं वो हमारे चित्त को शुद्ध करने के लिए होती है वो हमारी स्थिती को बनाने के लिए होती है और उसमें जितना हम कर पाते हैं एक-एक व्यक्ति की सामर्थ और क्षमता के अनुसार जितना वो कर पाता है उतना वो करता है और वो उसी तरह से अपने जीवन को आगे बढ़ाता है प्रार्थना से दूसरे का भला हो या नहो प्रार्थना करने वाले का जरूर भला हो जाता है ये बात आप समझ लें, अपने मन में धारण कर लें कि हम जो प्रार्थनाएं कर रहे हैं, हम प्रार्थनाएं सर्वे भवन्तु शुखिना, सर्वे संतु निरामया हमारी इस प्रार्थना से कोई सुखी हो या ना हो लेकिन हमारा चित शान्त होता है हमारे चित में आनन्द आता है हमारे चित में निर्मलता आती है शुद्धी आती है तो ये प्रार्थना एं कितनी एक व्यक्ति यदि जागरित हो जाता है तो उसको देखकर के दूसरा भी जागरित होता है ये अगनी ना अगनी समित देते वाली प्रक्रिया सुरू हो जाती है एक दिये से दूसरा दिये जलता है वो प्रक्रिया सुरू हो जाती है पुरुजी मन बुध्धी तथा आहंकार को अलग अलग कर जब आत्मा की सहायता से कोई निरने ले वह ठीक होगा ना लेकिन कभी-कभी ऐसा मैसुस होता कि आत्मा ना ना कहती है ना हा कहती है बस देखती रहती है ऐसी प्रिष्थिति में क्या करें मन बुद्धी एंकार को अलग करके ये सामान निकार ये नहीं है मन बुद्धी एंकार को अलग करना ये तो हम बोल रहे हैं कि मन बुद्धी अलग करके और आत्मा की सहायता से कोई निरने ले तो ठीक होगा ये तो ठीक होगा ही निस्चित रूप से इसमें तो कोई शक नहीं है लेकिन कभी कभी ऐसा महसूस होता है कि आत्मा ना कहती है और ना हा कहती है हम receptive silence में अपने अंतरतम से पूछ सकते हैं उसके लिए थोड़े धैरी की जरूरत है और उसके लिए हमारे को शांत, grand seal होने की जरूरत है और हमारे अंदर उत्तर मिलता है ये सबकी अस्तित्त जो है सबका एक ही है किसी का अलग है, मेरा अलग है, उसका अलग है ऐसा नहीं हमारे से पहले वाले लोगों ने ये दिशा दी है इती सुस्रम धीरानाम, ये नस्तद विच चक्षिरे धीर पुरुषों ने हमारे को ऐसा बताया है तो वो धीर पुरुष जो थे, उन्होंने अपने अनुभव इस तरह से बताए हैं, तो आत्मा तो सही दिशा देती है, लेकिन यहदी आत्मा को हम अपना मन बुद्धी, अपना एहंकार का चोगा पहना करके, मन बुद्धी चित एहंकार को ही हम आत्मा की बात कह करके भी करत हमारी अति उन्नत स्थिती में हम आत्मा से निरने ले पाते हैं अभी हमारी स्थिती जो अज्यान की स्थिती होती है उसमें हमें सास्त्र से निरने किसी बाहिय गुरू से निरने और इस तरह से हम सत्य और असत्य को देख सकते हैं प्रामानिक सास्त्र या किसी पहुंचे हुए शिद्ध पुरुष के मार्ग दर्शन में यह दिया हम निरने लेते हैं, तो वो सुरक्षित मार्ग होता है, अभी हम अपने आत्मा से जो हम निरने लेते हैं, वो आत्मा की जो शुद्ध तम इस्थिति है, वहाँ जब आनने लगते हैं, मैसुस करने लगते हैं। कर्म, उपासना और ज्यान, मानि कर्म उपासना से पहले जो एक ज्यान होता है, वो सामन ज्यान होता है, और कर्म उपासना की पूरुणता में जो हमें ज्यान होता है, वो विशिष्ट ज्यान होता है, वो सच्चा ज्यान होता है। वेद में भी कहा विद्य आismrtyum teirim microorgan Shnutit अब विद्या का मतलब है माँपर karma or upashna karma or upashna के द्वरा हम मृत्यू के दुख को लांग जाते हैं मानि शुद्ध कर्म करते हैं उससे मृत्यू का जो भै है उससे हम पार कर जाते हैं जो मृत्यू का भै हम सब को सता रहा है और शुद्ध उपासना करने वाला मृत्यू निए डरी गा यह पकी बात है जिस व्यक्ति के जीवन में शुद्ध कर्म चल रहे हैं हमें किसलिए भैय आता है हमें भै इसलिए आता है कि कुछ किया नहीं और जो था वो हाथ से निकल रहा है इसलिए हमें भै आता है और उपासना की स्थिती भी नहीं होती है हमारी हम जो है उसे सचिदानंद के साथ एक होकर के उसके साथ उसके समीप उसके साथ भाव में फिरदय से हम नहीं जुड़ पाते हैं तो इसलिए हमें भै आता है तो वेद में कितना साथ कहा कि कर्म और उपासना के द्वारा हम मृत्यू का जो भे है उसको लांग जाते हैं और विद्या अमृत मस्नुते ज्यान के द्वारा हम अमृत को प्राप्त करते हैं कर्म और उपासना बहुत अच्छी चीज है लेकिन ये हमें कर्म और उपासना हमारे को जीवन मुक्त की स्थिति में नहीं ले जाएगी कर्म उपासना के द्वारा ज्यान पैदा होगा हमारे अंदर और उस ज्यान के द्वारा मुक्ति की प्राप्ति होगी जीवन की जानकारी ले रहे हैं उपासना की जानकारी ले रहे हैं और जब कर्म और उपासना से गुजरते जाते हैं तो हमारे अंदर हमारा चित्त शुद्ध होता जाता है और उसमें फिर हमारे अंदर एक ज्यान पैदा होता है जो ज्यान हमारे को फिर जीवन-मुक्ति की स्थिती म मैं कि प्रधानदा नहीं दर्शाती है इसको धुसरी या है तीसरे खंड़ में क्यों नहीं रखा गया हमारे जीवन में कर्म उपासना और जयान अभी मैं बोला था वही ही बात आगी हां ऑई दकारेव मैने तो यइ पात कही थी कि स्वामी दयान ने कर्म उपासना और जियान कर्म रखा है और गीता में भी पहले कर्म पक्स है फिर उपासना पक्स है फिर जियान पक्स है गीता के तीन तीन छे छे अध्यायों का एक ग्रूप यदि बनाया जाए तो पहले च्छे अध्याय में कर्म पर जोर है दूसरे च्छे अध्याय में भक्ती पर जोर है बार्वे अध्याय की समाप्ती पर भक्ती समाप्त होती है और अगले च्छे अध्याय में ज्यान के उपर जोर है त्रिगुन और ये सारे दैवी संपति आशुरी संपति शद्धा ये सब ज्यान के पक्ष को ले करके वहाँ पर चर्चा की गई है तो कर्म की प्रधांता तो है ठीक है हमारे जीवन की शुरुवात कर्म से होती है हम कर्म करें और इस भाव से करें कि हम कर्मों को करते हुए अकर्म में चले जाएं कर्म की रेखा हमारे उपर ना पड़े और कर्म जो है हमारे चित्त को सुद्ध कर डाले भगवान संकराचारे ने कहा है कि चित्त से शुद्धे कर्म कर्म जो है हमारी चित शुद्धी के लिए होता है तो इस तरह से कर्म की महिमा को कोई नहीं न कारता है कर्म के कारण ही आज हम ऐसे हैं जो है हमारी जो इस्थिती है आज वो कर्म के कारण है और जैसे एक दिन कोई पूछ रहा था मैं ऐसे व्यवहार में देखता हूँ जैसे हमारे को कोई व्यक्ति लांचित करता है और जूटा कोई आरोप लगाता है लेकिन हम समाज में अब तक पूरा सच्चे रहे हैं तो उसमें दूसरे लोग विश्वास नहीं करते हैं और कितने दिन तक यदि वो आदमी कुछ जूट मूट कुछ गल्ती करने भी लग जाए फिर भी बहुत दिन तक उस पर विश्वास नहीं होता है और एक आदमी ने कुछ गल्तियां की हैं और उसके बाद वो ठीक हो गया है कितने वर्षू तक उसको अपने जीवन की साधना सही-सही करने पड़ेगी तब जाकर के विश्वास होगा क्यों? लिए सारा कर्म का चक्र है कि एक आदमी ने अपनी कमाई ऐसी की हुई है कि उसको यदि वो गल्ती भी कर देगा उसको कोई नहीं देखेगा कि ये गल्ती कर रहा है बहुत दिन में बार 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 जब गल्ती आएंगी तब उस पर भरोशा करेंगी कि ये भी बिगड़ गया और एक आदमी जो गलत था और वो अच्छे रास्ते पर आ गया है तो वो जो है अच्छा बनने के बाद भी कि कितने दिन तक उस पर विश्वास नहीं जमेगा क्योंकि वो कर्म ऐसा किया है उसका जो खाता है धीरे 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 जो है बढ़ता है तो इस तरह से कर्म के कारण ही हम व्यवार में भी देख सकते हैं कर्म के कारण ही हम आज जो है, वो सारा कर्म के कारण हैं तो कर्म की महिमा है ही कर्म की कोई नकारता नहीं है कोई भी नहीं इसके लिए मना करता है ड़मनेवादिकारस्टे मापनिशु कदा Ч retračन का संयक अर्थ क्या है वर्तमान में बहुत तायत लोग तो फल इच्छा से कर्म करते हैं यदि हमें हमारे कर्म के फल का अनुमान नहीं होगा तो हम कर्म करेंगे ही क्यों? ये अर्थ नहीं है कर्मन्नेवाधिकारस्ते का ये अर्थ नहीं है कि हमें कर्म फल का अनुमान नहीं होना चाहिए हम जो देखते हैं कि मैं जो करने जा रहा हूं उसका मेरे उपर समाज पर उपर किसका क्या असर पड़ेगा ये तो देखा जाता है लेकिन उसके फलकी इच्छा हम नहीं करते हैं कि जैसे मैं आपको कुछ समझा रहा हूं तो कितने लोग आप समझोगे, कितने नहीं समझोगे, ये तो आप लोगों की भी तो इसमें सहभागिता पिक्षित है मैं अपनी तरफ से इमानदारी से पूरा का पूरी ताकत लगा दूँ, इतना मैं कर सकता हूँ मैं अपनी तरफ से कसर ना छोड़ू, और उसके बाद कितने लोग मेरी बात को फोलो करते हैं, कितने नहीं, जितनी मेरी शक्ती है, जितना मेरी बुद्धी काम करती है, उसको मैं पूरा प्रयोग करके और फिर भगवान पर छोड़ दूँ, और उससे कोई अपेक्षा न तो ऐसी चीजें जो फलकी जुड़ जाती हैं, ज्यादा तर जुड़ जाती हैं, हम किसी के लिए कुछ अच्छा करते हैं, हम अपेक्षा करने लगते हैं, इस तरह की बातें जुड़ जाती हैं, उनको एक तरफ करना चाहिए, यही एमाफलेशु कदाचन है, तो हमें निशकाम कर्म करेंगे, तो उसी से चित्त शुद्ध होगा, देखो सकाम कर्म करते हैं, सकाम कर्म में जितना हम चाहते हैं, उतना मिल जाता है, सकाम कर्म किया, जितना हम करेंगे उतना मिल जाएगा, निशकाम कर्म में भगवान हमारे चित्त को शुद्ध करने के माध्यम स स्वेम मिल जाता है वो विधाता हमें प्राप्त हो जाता है तो बहुत बड़ा निश्काम कर्म कठीन है लेकिन उसका फल भी बहुत बड़ा है लेकिन भगवान मिलेगा ऐसा सोच करके हम कर रहे हैं तो भी एक सकाम हो जाता है मैं अपना कर्म कर रहा हूँ क्योंकि उसके बिना मैं रह नहीं सकता हूँ और मैं क्या करूँगा मेरे को सारी समस्टी की तरफ से सारे अस्तित्तों ने मेरे को ये चीजें दी है तो मैं कैसे अकेला कोई अच्छी चीज किसी को मिल जाए तो वो अकेला भोग करना नहीं चाहता है एका स्वादू ने भुंजीत है स्वादू भोजन अकेला नहीं करता है जो कोई अच्छी चीज मिलती है तो वो बांठना चाहता है जैसे एक मा को मैं एक अच्छा उदान देता हूँ जैसे किसी मा को कोई अच्छा सा फ़ल मिल जाए तो ऐसा नहीं है कि वो उस फल को उठा करके स्वेम खा जाए और बचों को देखते रहें बच्चे ऐसा कभी नहीं होता है भरत्री अरी की जो एक घटना जो है वो आपने सुनी ही है कि भरत्री अरी को किसी ने एक अमरित फल दे दिया तो उस अमरित फल को जैसे आप इसको खाएंगे तो अमर हो जाएंगे लेकिन भरत्री अरी अपनी पत्नी से ज्यादा प्यार करता था उनने कहा कि भई मैं तो अमर होंगा क्या जिस से मैं प्रेम करता हूं उसको अमर होना चाहिए तो उसने जागर के उनको दे दिया लेकिन वो एक बड़ी सिंखला है कि वो उन्होंने अगले को दे दिया उसने अगले को दे दिया उसने अगले को दे दिया और वो जो है इस इस कथानक के बीच में मैं यही कहना चाहता हूँ कि हम जिस से प्रेम करते हैं, उस पर नोचावर होना चाहते हैं, जो देश से प्रेम करते हैं, वो देश के लिए नोचावर हो गए हैं, होते रहेंगे, हो रहे हैं, जो देश से प्यार करते हैं, वो देश पर नोचावर हो जाते हैं, जो धन से प्यार करते हैं, धन पर नोचा हो जाते हैं कुछ नहीं देखते हैं अपना सारा कर्म सिंखला को अपने जन्म जन्म को बिगार लेते हैं पर रूप पर नोचावर हो जाते हैं जो जियान पर नोचावर हो जाते हैं उनको जियान ही चाहिए तो यह तो हम किसके उपर नोचावर होते हैं जिस से हम प्यार करते तो बात यह है कि हमारे को कर्म तो हम करेंगे लेकिन उसकी इच्छा नहीं करेंगे कि हमारे को इसका ऐसा फल मिलना चाहिए वो तो साथ ही मिल जाता है कोई चित्रकार है और वो चित्र बनाता है और जितनी देर उसने चित्र बनाया उसको फल तो मिल गया वो तो पूरा आनंद ले लिया उसने जितने देर उसने वो कर्म किया है आनंद मिल गया है उसको उसका पैसा, पब्लिसिटी, उसके बारे में महीमा ये सारी चीजें तो वो यूजलेस हैं ऐसे ज्यानी के लिए ऐसे ज्याने के लिए ये सारी चीजे यूजलेस हैं तो इस तरह से कर्म करते हुए कर्म का फल मिल जाए ये कहा जाता है निश्काम कर्म जो मनुश्य अपने राष्ट के प्रति करतवे निश्ठ नहीं है वो मेरा प्रिया नहीं हो सकता इस कथना नुसार राष्ट के प्रति जिम्मेदार नहीं होकर केवल इश्वर को जबते रहना का निरर्थक कर्म नहीं है स्री कृष्ण जी का जो धरन दिया है मनुश अपने राष्ट के प्रति करतवे निश्ठ वो मेरे प्रिया नहीं हो सकता है यह तो सच्ची बात है वेद से लेकर सभी सास्त्र ऐसा कह रहे हैं कि हमें जो है जिस मात्री भूमी ने हमें ये सरीर दिया जिस मात्री भूमी के कारण से हमारे को हम सांस ले रहे हैं जिस मात्री भूमी के कारण से हम बड़े हुए पले और हम समझ पाए हैं ये सारी चीजें राष्ट से हमने ये सारी सुविधाएं ली है और उसको नकार करके और हम एकांत में जा करके और ये तो स्वार्थ ही एक प्रकार का निश्चित रूप से ये एक प्रकार का स्वार्थ ही है तो स्वार्थ की कोई महिमा नहीं गाएगा स्वार्थ की कोई प्र इसे लोगों को ऐसे लोगों का उद्धारन अमें बताता है मार्क दिखाता है कि जो सची इश्वर भक्ति करता है तो वह रास्ट तो बहुत उल्ची चीज है एक चुहे की उपैक्शा नहीं कर रहा है तो हम इन द्रिश्टांतों से समझ सकते हैं महापुरुषों के जो उधारन है वो हमें दिशा देते हैं कि हमें कैसे जीवन जीना चाहिए ये एक आपके अंतेवासी पूछ रहे हैं गुरुजी हम ब्रह्माचारियों को पठनकाल में गुरुकुल के अंदर चोटी पर बंधन आवशक है या नहीं चोटी के बंदे होने का प्रियोजन क्या है ये तो सामन बात है इसके लिए चोटी इसलिए बानते हैं कि बाल इधर उदर ना बिखरे हैं और सामन रूप से अम जो है बहाल उड़े नहीं, विखरे नहीं एक कोई भी चीज व्यवस्था, व्यवस्थित जो है वो अच्छी मानी जाती है तो व्यवस्था के लिए चोटी में बंधन दालते हैं लंबी-लंबी चोटी होती थी, मोटी-मोटी चोटी होती थी तो वो व्यवस्थित रहे, इसके लिए इसके लिए ऐसा करते हैं आपने बताया कि भगवान हमारे अंदर हैं, तो फिर आम उन्हें मंदिर में क्यों खोजते हैं, जबकि वो तो मूरती पत्थर की बनी हुई है, क्रिपया विस्तार से बताएं भगवान हमारे अंदर तो है पर जिसको अंदर दीखेग वही तो अंदर खोजेगा जिसने बाहर से एक वाकि सुन लिया कि भगवान मंदिर में है और मेरी कामना पूरती हो गई वहाँ पर जाने से इतनी मोटी-मोटी बातیں किसी ने सुन ली अब वो मंदिर में जाता है और मंदिर में जाकर के कुछ कामनाई लेकर के जाता है मन्नत मांगता है और वो उस तरह से अपने जीवन को चलाता है तो ये तो अज्यान के कारण से हम पता नहीं क्या-क्या पूजा करने लगते हैं क्या-क्या पद्धती अपनाते हैं अज्यान के कारण से सब होता है हम जब थोड़ा सा ज्याम की स्थिती में होते हैं तो उस समय हम निश्थित रूप से अपने अंदर मुड़ते हैं ये इंद्रियां तो बाहर की तरफ खोजती हैं और यदि बाहर देखना है भगवान को, तो इस सारी स्रिष्टिके कनकण में, मंदर में ही क्या, सारी स्रिष्टिके कनकण में दिखाई देना चाहिए. बुद्धी के द्वारा भगवान के जो दर्शन है हम इस पेड़ पोदू में, पत्तू में, शूरे की किरणों में, मिट्टी में, पोदू में, फूलों में सब में कर सकते हैं बुद्धी के द्वारा लेकिन यदि आत्मा के द्वारा भगवान के दर्शन करें तो अपने अंदर मुडने हैं अपने अंदर हमें जाना चाहिए और अपने विचार से अपने मन इंद्रिये और बुद्धी से उपर उठना पड़ेगा जिसको आप सांख में पड़ रहे हो मन बुद्धी और हमारा एंकार अंते करण से उपर जाना पड़ेगा यदि आत्मा से उसका प्रतिक्स करना चाहते हैं तो पिछले दिन में तुली बाबा के तुली बाबा जी के प्रतिनिदी के रूप में जो सादक आये थे उन्होंने बताया यदि दो बालक आपस में लड़ रहे हैं तो उन्हें लड़ने से यह उनके पिछले करमाशय के कारण से हो रहा है। लेकिन वर्तमान की लड़ाई के कारण भी तो लड़ने का एक नया करमाशय बनेगा। तो क्या इस नय करमाशय को भी बनने से नहीं रोखना चाहिए। स्पाष्टी करन करने की क्रिपा करें निश्चित रूप से हमें कोई भी हमें कोई भी कर्मा से नया कर्मा से ना बने इसके लिए भी सावधान है सावधान रहना है और पुरातन जो कर्मा से हैं उनको भी नस्ट करना है पुराने कर्मों को भी क्षीन करना है और नए ना बने ऐसा भी उपक्रम करना है यह तो पक्का है मंत्र शक्ति और मंत्र के पीछे क्या विज्यान है जो मंत्र होते हैं वो उन रिशियों की अंतरात्मा से वो एक प्रकार के ओवर्फ्लो हैं रिशियों अंदर गए और अंदर जाने के बाद अंदर से वो बाहर आये उसका नाम मंत्र है हम लोग उस मंत्र को शक्ति बना करके जिस सक्ति का उन्होंने अर्जन किया और वो अंदर से बाहर आये हम उसका सहरा लेकर बाहर से अंदर जाते हैं उसके सहरे जैसे तत्सवितुर वरम रूपम जियोती परस्य धीमाई यन्नस सत्ते नदी पेच शेर्विंद ये मंत्र देते थे अपने साधकों को जैसे उस सवितादेव के वरनिय रूप को हम अपने अंदर धारण करते हैं जो हमें सत्य से प्रकाशित कर दे वे तो इस मंतर के माध्यम से साधक उनके शियर्विंद आश्रम के जो सिष्य थे या अब भी हैं वो इस मंत्र को पकड़ करके धीरे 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 अपने अंदर गुशते हैं तो ऐसे मंत्र जो है एक शक्ती बन करके हमें सहरा देता है और हमें अपने अंदर अपने अंतर सत्ता में प्रवेश्च करने के लिए मोका देता है कि गुरुजी इश्वर प्रकृति और आत्मा ये स्वधंद्र सत्ताय है क्या ये तो स्वभावत है है हमको दिखी रहा ऐसा ही प्रकृति का मतलब ये सारा जगत जो कुछ हमारे चारों तरफ फैला हुआ है एक व्रिक्ष पर दो पक्षी बैठें वेद में इसी बात को कहा है अस्यवामिये सूक्त और स्वेता स्वतरुप निशद में कहा गया है कि द्वास उपर रना सयुजा सखाया समानम व्रिक्षम परिशस वजाते दो पक्षी एक व्रिक्ष के उपर बैठे ये व्रिक्ष प्रकृति है और एक पक्षी इसके खटे मीटे फलों को चक रहा है ये जीव है जिसको की इच्छा होती है जिसको संकल्प होते है जो सुख दायक चीजों की तरफ दोड़ता है ऐसा जो करता है उसको जीव कहते हैं और एक शांत है पक्षी हमारे अंदर ही एक शांत पक्षी है जो केवल देख रहा है जो केवल देख रहा है उसको ईश्वर कहते हैं और जो इच्छा कर रहा है वो जीव है और ये सारा जगत है हमारा शरीर भी उसका एक हिस्सा है प्रकृति का एक हिस्सा है पुछा प्रकृति तेईस तत्व का मूल है तो पुरुष किसका मूल है पुरुष निमित है सारे इस अस्तित्व का और प्रकृति उपादान है तेईस का ऐसे समझे दो चीजें एक उपादान और एक निमित तो पुर पुरुष है निमित और प्रकृति है तेईस का उपादान जैसे घड़ा और मिट्टी और कुमहार तो मिट्टी है उपादान घड़े का और निमित है कुमहार इस तरह से आप समझ सकते हैं चेतन जो तत्व है जिसको हम आत्मा कहते हैं वो है निमित और जो प्रकृति है वो ह उपादान और यह जो तेईस का जो पसारा है इसको कहते हैं यह हमारा शरीर, अंत्यकरण, मन बुद्धी, एहंकार, चित्य, इंद्रिया, तनमात्र, स्थूल बुद्ध. गुरुजी, प्रिथ्वी जैसे कोई और गरह अंत्रिक्ष में हो सकता है क्या अंत्रिक्ष के बारे, ब्रमाहंड के बारे विस्तार से समझाना जाए इस बारे में तो मैं ज्यादा नहीं जानता हूँ, यह तो आपको कोई वैज्यानिक बता सकता है, स्टिफन होकिन्स से पू सम्भावना की जाती है कि ऐसा ऐसे ग्रह उपग्रह भी सम्भावना कि इतने बड़े विशाल ब्रहमांड में इतने मात्र से काम नहीं चलेगा, अनंत पृथ्वियां होनी चाहिए इसमें, जब यह अनंत विस्तार है तो अनंत पृथ्वी होनी चाहिए मन और चित अलग-अलग तत्व है या एक ही तत्व है, चित क्या कोई स्थूल तत्व शरीर में होता है हमारे अंदर मन और चित अलग-अलग तत्व है या एक ही तत्व यह पूछा जा रहा है एक अंतह करण है एक बाहिय करण है बाहिय करण का मलब पांच ज्यानेंद्रियां पांच करमेंद्रियां और प्राण ये बाहिय करण में आते हैं और हमारा अंतह करण है जिसमें मन बुद्धी और एहंकार ये तीन चीजें आती हैं उसी को योगदर्शन में अंतह करण को चि विकल्प उठते हैं और मन के तीन उसमें एक सत्व भाग है उसमें एक क्रिया भाग है और उसमें तीसरा एक भाग है जिसको स्थिती कहते हैं तो जो प्रक्या या प्रकाश वाला जो हिस्सा है प्रकाश वाला जो हिस्सा है वो उसके जो जियानादी जो हम प्राप्त करते हैं वो मन के द्वारा वो हिस्सा है और दूसरा हिस्सा है जिससे हम चेश्टाएं करते हैं मन के द्वारा ही हम चेश्टाएं कर पाते हैं और तीसरा एक हिस्सा है जिसमें संसकार धारित होते हैं तो ये अलग-अलग तत्व नहीं हैं एक के ही नाम है कोई स्थूल तत्व शरीर में होता है स्थूल तत्व नहीं होता है ये हमारे अंदर जो है चित कोई स्थूल तत्व नहीं होता है स्थूल तत्व होने का मलब देश को व्याप्त करके रहने वाला तत्व तो चित कोई देश व्यापी तत्व नहीं है काल से इसका संबंद है इसकी जो क्रियाएं उससे काल का अनुमान होता है पंच तनमात्र पंच करमेंद्रियां मन क्या होता है तनमात्र तो स्थूल भूतों के जो कारण है वो तनमात्र कही जाते है जैसे अगनी भूत का कारण है रूप तनमात्र उसकी एक यूनिट अगनी भूत जिसमें हमको अलग-अलग रूप दिखाई देते हैं ये अगनी भूत का स्वरूप है काला पीला नीला हरा अधी हमारी आखों के द्वारा जो ये अलग-अलग रंग दिखाई दे रहे हैं कलर्स दिखाई दे रहे हैं ये जो है अगनी भूत है और इसका जो मूल तत्व है उसको कहते हैं रूब तनमात्र, इसी तरह सब को समझ लेना चाहिए जैसे रस्तनमात्र और जल्भूत, जल्भूत जिसके द्वारा हमारे को, हमारी जिव्वा के द्वारा घटा मीठा अधी, अलग तक जो हमें टेस्ट आते हैं ये है जलबूत और उसका जो एक अंतिम तनमात्र है उसको कहते हैं रस तनमात्र क्या मन कोई शरीर में स्थूल तत्व होता है या कोई शक्ति मात्र है ये कोई स्थूल शरीर नहीं होता है इस्थूल तत्व नहीं होता है, ये हमारी एक जियान में शक्ति है, प्रकास प्रधान शक्ति है, जो की, जो हमारे अंदर संकल्प विकल्प करता है, मन संकल्प विकल्प करता है, एहंकार अभिमान करता है, बुद्धी निश्चे करती है, ये तीनु अंते कर्ण के रूप है और कुल तत्व जो हैं, कुल तत्व 25 होते हैं, 23 जो है महदादी, एक अव्यक्त है और 25 वाँ पुरुष है, चेतन तत्व जो पुरुष कहते हैं। सामान रुप से हमारे को ऐसा होता है, कि हम जो है, सामान रुप से ऐसा होता है, कि हमारे को अपने शरीर का जो सैयम करें यदि, तो उस तरह से हमारे को जान हो जाता है। ब्रह्मांड का ये योगदर्सन की विभूतिपाद की सिद्धियों में ये सारा बताया है कि भुवन ज्यानम सूरी सैयमाता दी कि वहाँ पर इस सैयम करने से इस विशेश सैयम के द्वारा हमें ब्रह्मांड का ज्यान हो जाता है हमें इस लोग का ज्यान, उस लोग का ज्यान हो जाता है, तो वो चित की एकागरता सहियम के साथ जुड़ीवी चीज है, और मैंने कई बार कह दिया, कि ये विभूति पाद की सिध्धियां जो हैं, ये मन की एकागरता, अत्यन तु उन्नत एकागरता के साथ इनका संबन्द है, हमारा मन एक घंटे, दो घंटे तक हम एक ही बिंदू के उपर, और दूसरा कोई विचार ना आए, इतनी एकागर स्थिती में हम आ जाएं, तो मन तो इतना चंचल है हमारा, कि एक क्षण के लिए भी एक विचार पर स्थिर नहीं रहता है, आगे पीछे होता ही रहता है, तो इस तरह से इन सिद्धियों का फिर कोई अर्थ नहीं होगा, मन की ऐसी चंचल स्थिती में सिद्धियों का कोई अर्थ नहीं होगा, वेद द्वायत अद्वायत प्रायत किसको मानता है हम यदी देखें कि वेद किसको मानता है वेद हमको भी मानता है क्योंकि वेद है हमारे लिए और हम है इच्छा करने वाले जीवन जीने वाले भगवान ने देखिए एक स्रिष्ठी बनाई ये और इस स्रिष्ठी को बनाने में उन्होंने अपनी ज्यान की पूरी शक्ति का उपयोग कर दिया और हमारे शरीर बना दिये, मनुश भी बन गए लेकिन मनुश को कैसे जीना चाहिए उस विधाता के साथ इस मनुश का कैसा संबन्द हो परसपर कैसे संबन्द हो इस प्रकृती के साथ कैसे संबन्द हो ये सारी चीजें तो पता चलनी चाहिए हैं हमारे को तो वेद कहते हैं जियान को और इस जियान के माध्यम से हमारे सब को ये मिलता है वेद जियान के माध्यम से हमें मिलता है कि इस विधाता जिसने ये सुन्दर संसार बनाया उसके साथ हमारे कैसे relation हो उसकी भक्ती कैसे करें उसकी भक्ती की विधा सिखाई कैसे हमें कर्म करने चाहिए कैसे जीना चाहिए आपस में हमें कैसे रहना चाहिए प्रकृति के साथ हमारे कैसे संबन्द होने चाहिए ये सारा वेद में विशय है हमें हमारे संबन्द कैसे हो परसपर प्रेम आधारित जो संबन्द हैं उनकी चर्चा वेद में है हमारे कर्म कैसे हो, जीवन के प्रति द्रिश्टी कैसी हो, जीवन और जगत को हम कैसे देखें, ये सारा वेद में है तो वेद इश्वर के बारे में भी वर्णन करता है तो उसके लिए कहेंगे कि अद्वाइत को मानता है और चेतन और जड़ को अलग-अलग मानता है इसलिए द्वाइत को मानता है और इश्वर जीव प्रकृति इन तीनों के बारे में तीनों के बारे में तीनों को आधार बन करके वहाँ पर हमारे को संदेश मिल रहे हैं तो वेद तीनों को ही मानता है त्रैट को मानता है उनर जन्म होता है इस बात को किन हित्वों से सिद्ध किया जाता है क्रिपया इस जीत जल्सा का समाधान करने की क्रिपा करें बहुत सारे हितु दिये गए हमारे सास्त्रों में जैसे कि एक बच्चा पैदा होते ही और उसको बिना सिखाए जो है दूद पीना आ जाता है कितना उस छोटी स्टेज में बच्चे के लिए दूद पीने की अठकल आना कि कैसे उसको दबाना चाहिए मुख से और उसको ऐसे विशेस कला से दबाना चाहिए कि दूद निकलेगा और वो अपने आप जो है उस क्रिया में उसको शिखाने की जरुद नहीं होती है तो ये एक उधारन दिया जाता है इससे सिद्ध होता है कि उसने पहले भी ये चीज ये जो संसकार है उसको पहले भी बहुत उसने अभ्यास किया है जन्म जन्मों में अनंत जन्मों में ये अभ्यास किया है और उस अभ्यास के कारण से उसकी पुन्रावर्ती हो रही है उसको वो स्मृती आ जाती है पहले किये हुए अपना जो कर्म है उसको याद आ जाता है और उसकी स्मृति आ जाती है तो ये एक हितु है और ये कर्म वेचित्रयाथ स्रिष्टी वेचित्रयाथ ये जो अलग-अलग हमारे स्वभाव दिखाई दे रहे हैं इससे भी पुनरजन्म सिद्ध हो रहा है एक आदमी छोटी हुमर में कितना बहिर मुख है उसको बाहर की चीजें कितनी पसंद आती है और एक आदमी छोटी हुमर में संक्राचारी जैसा क्योंकि इंद्रियाँ तो वही है सब की बिना जियान के ये कैसे अंतरमुक हो सकती है उस बच्चे के पास भी वही इंद्रियाँ थी और दुनिया के पास भी वही वो इतनी छोटी हुमर में ध्यान कर रहा है अंतरमुक हो रहा है और सारी दुनिया जो बाहर अपने प्रवा में घूम रही है तो ये भेद क्यों है एक व्यक्ति की रुची किसी एक विशेस उसमें है गणित में है दूसरे की रुची एक भासा सीखने में है कला में है एक पेंटिंग करना सीख लेता है छोटे से ही कितनी विविदता है तो इन सब ये सारी चीजें हमारे को दिशा देती हैं एक के ज्या स्थिति कैसी है यह सारी चीजें उनर्जन को शिद्ध करती है इंद्रियों के विश्यों में शब्द स्पार्श रूप रस गंद में सबसे अंत में कौन सा विशय चूटता है यह तो मेरे से क्या पूछना यह तो आप स्वेम इसको करके देखो कौन सा ज्यादा तंक कर रहा है कौन सा विशय किसी को तंक कर रहा है यह आप स्वेम अपने अपने स्थर पर इसको लगा सकते हैं सब दिस पर रूप रस गंद, किसी के लिए कुछ बलवान है, किसी के लिए कुछ बलवान है, सामन रुप से सपर्स जो सुख है, वो ज्यादा ससक्त है, ज्यादा आदमी को पकड़े हुए है, सपर्स सुख के लिए ही आदमी विभा करता है, सपर्स सुख के लिए ही ग्रियस सार को एक विशेश संतती देनी है और हमारे एक वो कहते थे एक परिचित थे एक व्यक्ति वो सुनाते थे कि भाई ये संतान पैदा कौन करता है ये तो हो जाती है संतान पैदा कौन करता है ये तो हो जाती है तो इस तरह से ये इसको देख सकते हैं आप इस हिंदु सिद्धान्त का अर्थ क्या होता है? ये तो हमारे सब अलग-अलग परिपाटियों में, अलग-अलग संप्रदायों में यही चीज जो है दोराई गई है. क्राइश्ट ने भी एक बड़े गोल्डन रूल के रूप में इसी नियम को रखा है. कि तुम दूसरों के साथ वो व्यवार करो जो दूसरों से अपने लिए चाहते हो. तो इस लोग में यही का है, कि धर्म का सार यही है, कि हम अपने प्रतिकूल कारिये दूसरों के साथ ने करें. सब जगें ये बात हमें देखने को मिलती है, कि हम दूसरों से जो अपने लिए चाते हैं वही दूसरों के साथ करें गुरुजी नमस्कार से रामदास कर्म सभी कट जाए जाए मिले परब्रम्ह में आवा गवनमिट जाए इसका अर्थ बताईए यह तो बहुत अच्छा है इनोंने लिखा है और कई बार इनोंने यह दोहा बेजा है नमस्कार होता है समर्पन सर्वार्पन को नमस्कार कहते हैं तो सर्वार्पन से सारे कर्म कट जाते हैं और ब्रम्ह से हम मिल जाते हैं कि अवागमन हमारा मिट जाता है संद्या में नमसकार मंत्र का नाम संद्या में समर्पन मंत्र, नमसकार से कर्म सभी कट जाएं, वर ब्रम्ह से मिल जाते हैं रावागमन कट जाता है हमारा पेड़ पोधें जब बीज से उपर उट करके बढ़े बनते हैं वो कैसे बनते हैं जिब क्यों मिट्टी तो खाते नहीं है और बढ़ करके एक लिमिट पर रुक जाते हैं ये तो भगवान की महीमा है, इनी चीजों से तो हमें भगवान की महीमा का पता लगता है, कि ये कैसे क्या-क्या हो रहा है, और हमारी बुद्धी में समझ में नहीं आता है, कैसे पेड़ पोदे तरह mitad record की अपनी, जैसी उनकी जरूरत है वो ले लेते हैं, और ये बढ़ते र रहे हैं उसमें रूची ना हो तो क्या करना चाहिए। ये तो बहुत धंबीर सवाल है और ये जो है हम सब के लिए बहुत ही ज्यादा खौज का विशह है हमें इसको खौज करने ही चाहिए क्यों कर रहे हैं उसमें तो रुची ने लगती और मैं क्या कर सकता हूँ वो मुझे पता नहीं तो इसके लिए थोड़ा धेरिये पूर्वक बार-बार सब महापुरसों ने इसको खो जाए कितनी कश्ट उठाए हैं जैसे वो पीस पिलिग्रम पुष्टक हमने पढ़ी अमेरिकन माता जी की उन्होंने कहा कि जिस दिन मेरे को ये हुआ कि हे भगवन मेरे जीवन को तुम पूर्ण रूप से स्विकार कर लो ऐसे जिस दिन मेरे मन में आया उस केट बाद मेरा जो निरधारित कारी करम था वहां तक पहुचने में पंद्रे साल लग गए ऐसे उन्होंने अपना उन्हों सुनाया कि मुझे पंद्रे वर्ष लग गए उस स्थिती से जो मेरा असली काम था जिसके लिए मैं मतलब पैदा हुई और मैंने समझा कि ये मेरा काम है तो उसमें मेरे को पंद्रे साल का समय लग गया जबकि बालिकाल से भी वो मताजी एक अच्छी लड़की के रूप में रही और उसके अंदर बहुती आवेग जोश और उत्साह था और तब जाकर के एक बिंदू पर उसने ये निरने भी कर षथा हूं कुछ भी मैं किसी से कोई एक चीज माङो नहीं 28 साल तक वो महिला गुंती रही और किसी किसी से भोजन नहीं मांगा किसी से सल्टर आवास थैरने के लिए स्थान नहीं मांगा और 28 साल तक निरन तर ब्रह मन करती घिरी पैदल तो इस तरह से उस स्थिती में जाने के लिए उनको पंद्रे वर्स लग गए तो ये थोड़ा वेट करना पड़ता है अपने आपको उन्ही माताजी ने सला दी है कि इसको खोजने के लिए हमें थोड़ा receptive silence में जाना पड़ेगा grand seal morn की स्थिती में जाना पड़ेगा और उसके लिए वेट करना पड़ेगा अपने अंदर ही पूछना पड़ेगा कि मैं किस काम के लिए मैं चुना गया हूं मेरा chain किस काम के लिए है हम ज्यादतर ऐसे करते हैं कि उस सास्त्र में यह लिखा है वो महापुरुष ऐसे कह रहा है उसने ऐसे कहा है यह काम अच्छा है समाज का एक पूरा इसके लिए समर्थन है इसकी जरूरत है ऐसे ऐसे करके हम निर्धारन करते हैं और उसमें हमारी योग्यता और फिर temptations बहुत होते हैं हमारे साथियों का सम्मान ज्यादा होता है हमको ऐसा लगता है कि यह काम अच्छा नहीं है वो काम बढ़ी है देखो उसमें कितने यश्कीरती मिलती है देखो उसमें कितनी प्रतिष्ठा मिलती है तो इस तरह से हम सोचते हुए जब हम प्रतिष्ठा के ऊपर चले जाते हैं अंदर से पूछना पड़ेगा कि मैं क्या काम करने के लिए उसमें हमें रस भी आता हूँ धीरे धीरे पहचाना पड़ेगा इसमें बड़ा अच्छा लगता है इसमें बड़ा अच्छा लगता है मैं भी तो इस बात का सिकार हूं कितने दिन में आकर के अब मोका लगा है इत ना रोणा धोना पड़ा है आपको क्या बताऊं मैं अपनी कहनी तो इस तरह से यह सहज काम नहीं है यह तो खोजना ही पड़ेगा लेकिन घुरू जब आप रोते होता है दो आदमें के साथ बहुत बाहर होता है रहा इस और डिखाता है और वा और कभी कभी होता है थोड़ा बहुत कभी सुखी शुकी नही Сп MARK कह देता है बड़ा आनंद है कुछ-कुछ पीरियड जैसे माली जे दो मैना आनंद में है उस समय कोई बात कर रहे हैं कोई किसी के साथ तो कह देता है कि बड़ा आनंद में चल रहे हैं तीन मैना आनंद में हैं और उसमें चल रहे हैं लेकिन ऐसा है कि तीन मैना छे मैना दस मै आनन्द में और वो चीजें जिनके लिए आदमी चाहता है कि मेरे इतनी सहजता हो मेरे जीवन में इतनी सहजता हो कि मुझे प्रयास ना करना पड़े ये हमारा तारगेट है हम ये चाहते हैं कि प्रयास ना करना पड़े और सब कुछ ठीक होता रहे हम सब की मांग है यह आप अपने अपने से पूछो कि हमें कोई कोशिस ना करनी पड़े और हम ऐसा जीन जीहें जिस में सब कुछ सहजता हो तो जैसे मैं आजकल जी रहा हूं तो उसमें मुझे प्रयास नहीं करना पड़ता कहीं भी मुझे कोशिस नहीं करनी पड़ती पर सब कुछ ठीक चलता है तो ऐसा हम चाहते हैं कि सब कुछ ठीक चले पर प्रयास ना करना पड़े प्रयास पूर्वा की आध्यात्मिक जो रास् जाता है तो इसलिए जो है अपनी जो वास्तविक जो जीवन की जो शैली है पद्दती है धंग है जो हमारा जो जीवन है उसकी वो जो खोज है उसके लिए बड़ा हमें धहरी धारन करना पड़ेगा और उसकी खोज करने पड़ेगी करना पड़ेगा भर बार जो है हमारे अंदर से वेग उठते हैं सबके सामने शियर्विंद कहते हैं कितना महान योगी तपास्वी कितनी सामर्थ साली व्यक्ति उनका जीवनी में पढ़ता रहा हूं वो कहते हैं कि मेरे अंदर कितनी बार वेग उठे कि मैं छोड़ चाड़ करके इस दुनिया को और राष्ट का काम कर रहे थे कि इसको छोड़ करके मैं योग साधना करूं तो वो तो परिस्थितियां ऐसी ब कि धन्यवाद है ब्रिटिश शरकार को कि मेरे बंदन जो मैं नहीं तोड़ पा रहा था एक जटके में सारे बंदन तोड़ डाले तो इस तरह से हमारे को ये सहज काम नहीं है इसके लिए थोड़ा आप घबराएं भी नहीं विचलित भी नहीं और उसके लिए आप अपने खोज को जारी रखें यहीं कहूंगा धन्यवाद है